नमस्कार दोस्तों, Sports Engineer में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है दीपक बालोटिया और आज इस वीडियो में हम Sports Psychology के question answers का आठवां पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले के सात वीडियोस जो हैं Sports Psychology के question answers के, वो चैनल पे आपको मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बनी हुई है, उनको भी आप चेकआउट कर लीजिए। वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? नहीं का हमसे पूछा गया है कौन सा इनमें सुमेलित नहीं है। राइट आंसर क्या है? सरप्लस एनर्जी थ्योरी, जो कि कार्ल ग्रूस, ये गलत है, बाकी सारे सही हैं। और सरप्लस एनर्जी थ्योरी किसने दी थी? हर्बर्ट स्पेंसर और शीलर ने। ये हमें ध्यान में रखना है। बाकी कैथार्टिक थ्योरी दी थी अरस्तु ने, रिकैप्चुलेटरी थ्योरी दी थी जे स्टैनली हॉल ने, और इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी दी थी मैकडूगल ने। Sports Psychology के लास्ट वीडियोज में हमने कैथार्टिक थ्योरी के बारे में देखा था और उसमें अरस्तु नहीं था। ये same as it is question था, उसमें यहाँ पे अरस्तु नाम नहीं था, तो उसको आप करेक्ट कर लीजिए कि कैथार्टिक थ्योरी दी थी अरस्तु ने उस वीडियो में। बाकी जो सेकंड ऑप्शन था उसको आप सही मत मानिए। कैथार्टिक थ्योरी के बारे में आपको ध्यान रखना है कि वो अरस्तु ने दी थी। नेक्स्ट है, यदि विद्यार्थी गलती करता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? देखिए, कई बार स्टूडेंट्स मिस्टेक्स भी कर देते हैं, क्लास में कर देते हैं, ग्राउंड में कर देते हैं। एक टीचर को उसके लिए क्या करना चाहिए? राइट आंसर क्या है इसका? मार्गदर्शन एवं परामर्श देना चाहिए। देखिए, सबसे पहला इसमें ऑप्शन है डांटना चाहिए। ये आप मत कीजिए, क्योंकि डांटने के बाद बच्चे में सुधार की गुंजाइश कम हो जाएगी। दंडित तो आप बिल्कुल कर ही नहीं सकते। नई एजुकेशन जो गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग आप बच्चे को दंड नहीं दे सकते, उसको पनिशमेंट नहीं दे सकते। माता पिता से शिकायत करनी चाहिए। अगर माता पिता से आप शिकायत करोगे तो बच्चा बगावत पे उतर जाएगा। बगावत पे उतरने का मतलब है वो आपकी बात बिल्कुल नहीं सुनेगा। उसके बाद में आपके लिए जो उसके दिमाग में इज्जत है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। इसके बजाय आप क्या कीजिए, उसको अच्छे तरीके से गाइड कीजिए और उसको अच्छे सुझाव दीजिए जिससे कि वो इम्प्रूव कर सके। गलती बच्चों से हो जाती है, लेकिन आप उसको दंडित नहीं करोगे, डांटोगे नहीं और किसी से उसकी शिकायत नहीं करोगे। अच्छे से उसको अगर समझाओगे तो वो नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करेगा और उसमें सुधार की गुंजाइश भी रहेगी। नेक्स्ट है, स्किनर ने प्रस्तुत किया। स्किनर ने क्या प्रेजेंट किया था, कौन सी थ्योरी दी थी, कौन सा सिद्धांत दिया था? सही उत्तर इसका है operant conditioning theory of learning. सीखने का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत दिया था स्किनर ने। ये देखिए, उन्होंने एक चूहे पे ये प्रयोग किया था। चूहे पे प्रयोग में क्या किया था इन्होंने, एक चूहे को बॉक्स के अंदर बंद कर दिया और उसके बाद में दो यहाँ पे बटन आपको दिखाई दे रहे हैं। ये लीवर है जिसको कि चूहे को प्रेस करना है, यहाँ से उसका खाना आएगा और नीचे उसके एक शॉक जनरेटर दिया हुआ है। जब भी वो गलती करेगा और कुछ टच कर लेता है तो नीचे उसके यहाँ पे थोड़ा सा करंट लगेगा। ये पूरा एक मैकेनिज्म था। तो धीरे धीरे क्या किया गया, चूहा इधर उधर हाथ मारता है लेकिन उसको कुछ नहीं मिलता, और जैसे वो लीवर को सही तरीके से दबाता है तो ये जो ब्लू लाइट है ये ऑन हो जाती है और यहाँ पे स्पीकर में एक आवाज़ आती है। तो इससे वो समझ जाता है, नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करता, इधर उधर नहीं भागता और सीधा उस लीवर को सही तरीके से प्रेस कर देता है। इसलिए इस एक्सपेरिमेंट के माध्यम से स्किनर ने ये प्रूव किया था कि जो लर्निंग है, जो सीखना है, वो हम बार बार जब करते हैं तो हमें वो हो जाती है, हम उस चीज़ को सीख जाते हैं। ये सिंपल सा एक उनका एक्सपेरिमेंट था जो कुछ हद तक इवान पावलोव ने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसके जैसा था। नेक्स्ट है, किशोरावस्था के दौरान व्यक्ति का वर्तन खालिस्तान द्वारा प्रभावित होता है। देखिए, जब बच्चा किशोरावस्था के अंदर होता है तो उस पर सबसे ज्यादा इफेक्ट किसका पड़ता है? उसकी बोलचाल, उसके हाव भाव में सबसे ज्यादा प्रभाव किसका हमें देखने को मिलता है? राइट आंसर क्या है इसका? समकक्ष वर्ग, इक्विवेलेंट ग्रुप। देखिए, जहां पर भी वो रहता है, जैसे लोगों से वो मिलता है, जैसे बच्चों के साथ वो रहता है, उनसे वो सबसे ज्यादा सीखता है। जैसे मान लीजिए वो स्कूल के अंदर है, तो स्कूल इसमें राइट आंसर नहीं होगा क्योंकि वो स्कूल से नहीं सीखेगा, लेकिन स्कूल में जो उसके फ्रेंड हैं, स्कूल में जो उसके दोस्त हैं, या फिर जब वो खेलने जाएगा तो अपनी उम्र के बच्चों के साथ खेलेगा, तो उनसे वो सारी चीजें सीखता है। अपने दोस्तों से, जो उसके साथ के दोस्त हैं, और उनके साथ वो खेलते खेलते सीखता है और उनसे प्रभावित होता है। इसलिए किशोरावस्था के दौरान बच्चा फैमिली, स्कूल, सोसाइटी के बजाय उसके जो सेम ग्रुप के बच्चे हैं उनसे सबसे ज्यादा वो सीखता है। नेक्स्ट है, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाला मुख्य कारक है। देखिए, पर्सनैलिटी है, उसको सबसे ज्यादा इफेक्ट करने वाला मेन फैक्टर कौन सा है? सही आंसर है इसका इनहेरिटेंस एंड इन्वायरमेंट, वंशानुक्रम और वातावरण, ये सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं व्यक्तित्व को। देखिए, आपसे पहले की जो पीढ़ी है उसका फर्क पड़ेगा आपके पर्सनालिटी में, और आपके आसपास वातावरण कैसा है, इन्वायरमेंट आपके आसपास कैसा है, पॉजिटिव इन्वायरमेंट है या फिर नेगेटिव इन्वायरमेंट है, किस तरीके की आपकी आसपास के वातावरण की सोच है, उसका आपके व्यक्तित्व पे निश्चित रूप से फर्क पड़ने वाला है। नेक्स्ट है, वृद्धि निम्नलिखित कालों में से किस काल में सबसे अधिक होती है? देखिए, ग्रोथ के बारे में हमसे पूछा गया है कि इन चार ऑप्शंस में से कौन से काल में सबसे ज्यादा ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। राइट आंसर क्या है इसका? इन्फेंसी, शैशव काल, ये हमारा सही आंसर है। देखिए, दो से तीन साल तक की जो उम्र होती है, जन्म के बाद दो से तीन साल की जो एज होती है उसको बोलते हैं शैशव काल। उसके दौरान बच्चे का विकास सबसे ज्यादा होता है, सबसे अधिक ग्रोथ होती है बच्चे की। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा क्रेस्मर के शरीर प्रकार की वर्गीकरण नहीं है? देखिए, क्रेस्मर ने बॉडी टाइप का एक क्लासिफिकेशन किया था। इन चार ऑप्शंस में से हमें बताना है कि कौन सा उसकी बॉडी टाइप के क्लासिफिकेशन में नहीं आता है। राइट आंसर क्या है इसका? कोलेरिक, सी हमारा करेक्ट आंसर है। ये देखिए, ये दिए थे क्रेस्मर और शेल्डन ने। तो क्रेस्मर ने एस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक और डायप्लास्टिक, ये चार प्रकार के बॉडी टाइप दिए थे। शेल्डन ने दिए थे एक्टोमॉर्फ, मीजोमॉर्फ और एंडोमॉर्फ। तो इन दोनों का ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं ज्यादातर। एक तो है क्रेस्मर और एक है शेल्डन। तो इनको आपको ध्यान में रखना है कि एस्थेनिक है एक्टोमॉर्फ के समान, एथलेटिक है मेजोमॉर्फ और पिकनिक है एंडोमॉर्फ के समान। डाइप्लास्टिक भी आपको देखने को मिलेगा क्रेस्मर के अंदर। अगर आपको ऑप्शंस में कहीं दिखाई दे तो आप इसको भी सही कर दीजिए। चार हैं, मेनली इन तीन के बारे में डिस्कस किया जाता है, तो इनको हमें ध्यान में रखना है, एक्टोमॉर्फ, मीजोमॉर्फ और एंडोमॉर्फ, यह है शेल्डन के। तो देखिए, मॉर्फ जिसके पीछे नाम आ गया मॉर्फ का नाम आ गया वो तो है सेल्डन के। और आईसी, एथलेटिक, एस्थेनिक और पिकनिक। और चौथा अगर बात करें डाइप्लास्टिक, ये है क्रेस्मर। तो इनको याद कैसे रखोगे? सबसे लास्ट नाम है इक, इक मतलब लास्ट में के आता है, तो एस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक, ये लास्ट में के आएगा, तो के से स्टार्ट कौन सा होगा? क्रेस्मर का। तो एक को आप ध्यान में रखिए, एक को ध्यान में रखोगे तो दूसरा है उसको आप आराम से याद कर लोगे। मतलब दो में से अगर आपने एक को याद करने का तरीका खोज लिया है तो दूसरा तो अपने आप हो जाएगा। तो लास्ट में के आएगा, एस्थेनिक, एथलेटिक और पिकनिक और डाइप्लास्टिक। के लास्ट में आ रहा है, मतलब के मतलब क्रेस्मर है। और दूसरा जो बच गया एक्टोमॉर्फ, मीजोमॉर्फ और एंडोमॉर्फ, इनका क्लासिफिकेशन किया है सेल्डन ने। आई होप आप समझ गए होंगे। ये देखिए, ये है सोमेटोटाइप्स, एंडोमॉर्फ, मीजोमॉर्फ और एक्टोमॉर्फ, इन तीनों का आप समझ सकते हो। एंडोमॉर्फ मतलब मोटा थुलथुला शरीर, मीजोमॉर्फ सही एथलेटिक बॉडी होती है, और एक्टोमॉर्फ लंबे हैं, हाथ भी लंबे हैं, पैर भी लंबे होते हैं और गर्दन भी लंबी होती है। ये आते हैं एक्टोमॉर्फ के अंदर। सेम यही एस्थेनिक, एथलेटिक और पिकनिक जो कि क्रेस्मर ने दिए थे। इस तरीके से आप इनको ध्यान में रख सकते हो। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक्टोमॉर्फ शरीर रचना का घटक नहीं है? देखिए एक्टोमॉर्फ के अंदर इन चार ऑप्शंस में से कौन सा कंपोनेंट नहीं होता? राइट आंसर क्या है इसका? मजबूत एवं लंबी गर्दन। सी हमारा करेक्ट आंसर है। ये देखिए, ये है एक्टोमॉर्फ। एक्टोमॉर्फ में आपको स्ट्रॉन्ग और लंबी गर्दन नहीं मिलेगी, बाकी लंबी गर्दन मिलेगी लेकिन आपको पतली मिलेगी, इनको आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में है लंबी अनुदार छाती, लंबी नहीं मिलेगी, आपकी चेस्ट है वो इसमें छोटी रहती है। लंबी भुजाओं के साथ लटकते कंधे, कंधे हैं वो लटकते रहेंगे लेकिन भुजाएं लंबी रहेंगी। तो ये जो सारी क्वालिटीज हैं ये एक्टोमॉर्फ के अंदर आती हैं, लेकिन स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग नेक, लंबी गर्दन नहीं होगी, इसके साथ साथ वो मजबूत नहीं होगी। मजबूत और लंबी गर्दन हमें मीजोमॉर्फ में देखने को मिलती है, लेकिन लंबी और पतली गर्दन हमें देखने को मिलती है एक्टोमॉर्फ में। नेक्स्ट है, मनोवैज्ञानिक परीक्षणों द्वारा कौन सी आयु का पता लगाया जाता है? देखिए साइकोलॉजिकल टेस्ट जब हम करते हैं तो हम कौन सी एज का पता लगाते हैं? राइट आंसर क्या है इसका? मानसिक आयु, बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए एक है क्रोनोलॉजिकल एज, कालानुक्रमिक जो एज है उसमें ईयर, मंथ और दिन, इन सब में जब हम एज को देखते हैं वो आती है कालानुक्रमिक एज। मानसिक एज आपने देख लिया, जिसमें कि साइकोलॉजिकल टेस्ट हम करते हैं। शरीर रचना, जिसको कि एनाटॉमिकल एज बोलते हैं, जिसको हम टीथ या फिर उनसे चेक करते हैं। और लास्ट में क्रियात्मक एज, फंक्शन मतलब कौन सा आदमी किस तरीके का काम कर सकता है। तो ये पूरा एज का क्वालिफिकेशन था, इस तरीके से हम इनको देखते हैं। नेक्स्ट है, स्पेंसर ने व्यक्तित्व को कितने वर्गों में बांटा? राइट आंसर क्या है इसका? छह वर्गों में बांटा। और ये छह वर्ग कौन से थे? ज्ञान प्रधान, सौंदर्य, अर्थ, राजनीति, धर्म और समाज। इन छह वर्गों में बांटा है स्पेंसर ने व्यक्तित्व को। इन छह के बाहर किसी की भी पर्सनैलिटी नहीं होती स्पेंसर के अनुसार। नेक्स्ट है, एंडोमॉर्फ की विशेषता है। लास्ट क्वेश्चन में हमने एक्टोमॉर्फ की विशेषता देखी, अब हमसे एंडोमॉर्फ की विशेषता पूछी है। राइट आंसर क्या है इसका? बी, रिलैक्स्ड एंड फैट। ये देखिए, ये एंडोमॉर्फ है, ये आराम से रहते हैं, रिलैक्स रहते हैं, दुनिया से इनको कोई मतलब नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए ये अपना चिल करते हैं। इनको बोलते हैं एंडोमॉर्फ। थोड़े मोटे होते हैं, हेल्दी ज़्यादा होते हैं, ये सुस्त भी होते हैं, इसलिए इनको एंडोमॉर्फ कैटेगरी के अंदर रखा गया है। और क्रेस्मर की जो क्लासिफिकेशन थी उनमें इनको एस्थेटिक कैटेगरी के अंदर रखा गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, किस व्यक्ति ने मनोविज्ञान को पर्यावरण के संदर्भ में व्यक्ति की प्रक्रियाओं का अध्ययन बताया है? देखिए स्टेटमेंट हमारे सामने है, इसमें मनोविज्ञान को पर्यावरण, एक नाम है पर्यावरण और व्यक्ति की प्रक्रियाएं हैं, ये दो चीजें आई हैं। इसका अध्ययन, इनकी स्टडी के बारे में किसने बताया है? राइट आंसर क्या है इसका? विलियम जेम्स। इसको आपको ध्यान में रखना है कि विलियम जेम्स ने मनोविज्ञान के अंदर पर्यावरण और प्रक्रियाओं के बारे में डिस्कस किया है। नेक्स्ट है, स्टेनले हॉल के अनुसार मानव विकास के लिए कौन से काल को जन्म पूर्व अनुभवों के पुनरावर्तन का काल माना जाता है? राइट आंसर क्या है इसका? शैशव काल। देखिए इसमें स्टेनले हॉल ने क्या कहा था कि जो शैशव काल होता है, दो से तीन साल की उम्र के बीच का जो टाइम है, उसके अंदर बच्चा जन्म पूर्व अनुभवों, मतलब जब बच्चा जन्म लेता है उसके पहले के जो एक्सपीरियंस है उनको वो रिकॉल करता है, उनको वो याद करता है, और वो कौन से काल में होता है? शैशव काल में। ये स्टेनले हॉल ने कहा था। नेक्स्ट है, सोमेटोट्रोपिक हार्मोन नियंत्रित करता है। देखिए एक हार्मोन हमारे बॉडी के अंदर होता है जिसको कि सोमेटोट्रोपिक कहा जाता है, ये हमारी बॉडी में क्या कंट्रोल करता है? राइट आंसर क्या है इसका? बॉडी ग्रोथ, हमारे शरीर की वृद्धि है उसको कंट्रोल करता है सोमेटोट्रोपिक हार्मोन। इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। लास्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का क्या संबंध है? देखिए Physical Education में जो पर्सनैलिटी है उसका क्या संबंध है, वो क्यों जरूरी होती है? सही उत्तर है इसका व्यक्तित्व शारीरिक शिक्षा का एक हिस्सा है। बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए Physical Education में आपका जो, आपकी जो पर्सनैलिटी है वो बहुत ज़्यादा महत्व रखती है। आप अगर फिट रहते हो, पंक्चुअल हो, पॉजिटिव अप्रोच है, लीडरशिप क्वालिटीज आपके अंदर है, ये जो सारी क्वालिटीज हैं ये हम व्यक्तित्व में देखते हैं, तो Physical Education का ये पार्ट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। लाइक कर सकते हैं वीडियो को अगर आपको पसंद आया हो तो। अगर आपको सभी वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए। आपको Sports Engineer टाइप करना है टेलीग्राम ऐप के ऊपर जाकर, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।